चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ खबरें विस्तार से देखते हैं। कल रात kedarnath यात्रियों पर भारी थी। kedarnath में ऐसा बादल फाड़ हुआ, तबाही आई जिसने 2013 की kedarnath तबाही की यादों को ताजा कर दिया। kedarnath पैदल मार्ग पर चट्टानें गलने लगी, कई जगह रास्ते सैलाब की वजह से बह गए। देखिए kedarnath हादसे की ग्राउंड रिपोर्ट।
कहीं बादल फट रहा है, कहीं सड़कें बह गई हैं, कहीं कार पानी में बह रही है तो कहीं ट्रक पानी में फंसा हुआ है। मानो जल प्रलय आ गई है। पहाड़ों पर आफतकाल चल रहा है। मुसीबत का पहाड़ तो टूटा है kedarnath में। बीती रात kedarnath में जो हुआ उसने 2013 की आपदा की याद ताजा कर दी। बीती रात kedarnath पर भारी थी। रात को खबर आई kedarnath में बादल फटा है, जिसके बाद kedarnath से तबाही की तस्वीरें सामने आने लगी। kedarnath के Bhim Bali में बादल फटने से भीषण तबाही मच गई। देखिए इन तस्वीरों को, ये तस्वीरें बयां कर रही हैं यहां हालात कितने भयानक रहे होंगे। बादल फटने के बाद इतना जोरदार सैलाब आया कि kedarnath पैदल पथ कई जगह से पूरी तरह ध्वस्त हो गया। देखिए बड़ी बड़ी चट्टानें पानी के साथ बहकर kedarnath के पैदल रास्ते पर आ गईं। सोचिए रात के अंधेरे में जब ये चट्टानें गिर रही होंगी, लैंडस्लाइड हो रहे होंगे तो हालात कितने खौफनाक होंगे। अब देखिए कैसे जगह जगह पहाड़ से सैलाब नीचे आने के निशान दिखाई दे रहे हैं। यहां पर बादल फटने से पानी की धार तेजी से नीचे आने लगी और जो रास्ते में आया उसे अपने साथ बहा कर ले गई।
कल रात को भारी बारिश के चलते जो केदार घाटी का मंजर है हम आपको दिखाएंगे। अभी हम पहुंच चुके हैं सोनप्रयाग में और यहीं पे कल जो सड़क वॉश आउट हुई थी जो सोनप्रयाग से और गौरीकुंड को जोड़ती है, आप देख सकते हैं ये हिस्सा है सड़क का, लगभग 25 से 30 मीटर का ये हिस्सा है जो वॉश आउट हुआ है और पूरी तरीके से यहाँ पर जो सड़क है वो नेस्त नाबूद हो चुकी है। और उसके बाद अब जो लोग आवाजाही कर रहे हैं वैकल्पिक रास्ते से, आप देख सकते हैं यहाँ पहाड़ी से बहुत दूर वहां से उस ऊपर चट्टान से होकर अब लोगों को वैकल्पिक रास्ते से नीचे लाया जा रहा है। कहीं ना कहीं कल जो बारिश हुई उससे जो केदार घाटी का जो सोनप्रयाग से और गौरीकुंड का हिस्सा है उसको सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा है। और खासकर अगर सोनप्रयाग से और गौरीकुंड की बात करें तो ये वाला हिस्सा जो सड़क का वो पूरी तरह वॉश आउट हो चुका है और अब यहाँ पर जो श्रद्धालु है वो वैकल्पिक रास्तों से यहाँ पर पहुंच रहे हैं। कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर जो लोग कल फंस गए थे इधर गौरीकुंड के समीप, उनसे जानने की कोशिश, क्योंकि ये अभी उसी रास्ते से पहुंचे यहाँ पर। ये कल कैसा था यहाँ माहौल, किस तरीके से आए आप लोग थे?
माहौल है, अचानक रात को 7:30 बजे के बाद अचानक बारिश होने लगी गरज के साथ, और देखते ही देखते पानी भरने लगी सब। उसके बाद ऊपर की ओर जहाँ रुके हुए थे, ठहरे हुए थे, बस्ती के ऊपर सबको भागने के लिए घूमने लगा।
भागो भागो, हम लोग भाग हेलीपैड जी।
फिर वहाँ भगदड़ मच गया, भगदड़ मच गया वहाँ पे। फिर ऊपर में गए, फिर सब बंदे लोग जितने कोई आए थे इधर उधर हो गए, बिखर गए। फिर सुबह में हम लोग तो मिल गए, हम जितने कोई आए थे झारखंड से, रांची से, हम तो मिल गए। फिर जैसे तैसे इधर से चढ़ाई करते हुए फिर अभी यहाँ पहुँचे। NDRF लोग के टीम सब लगे हुए हैं, प्रशासन लगी हुई है।
अच्छा, और भी लोग मौजूद। आप बताइए, कल जब यहाँ पे जो माहौल था, यहाँ पर जब बारिश हो रही थी तो कुछ यहाँ पे मकाने बहे या कुछ देखा आपने ऐसा बड़ा नुकसान?
मकान उकान तो नहीं देखे, जो यहाँ के बस्ती वाले थे उन लोग हम लोग को सूचना दिया। हम लोग रूम लेके गौरीकुंड में थे, उन लोग बोले कि तुम लोग आगे निकल जाओ गांव तरफ। हम लोग सब अचानक सब इधर उधर, हम लोग 19 को है रांची झारखंड से, सब इधर उधर भाग गए। फिर सुबह का सब कोई मिले होटल में आके, उसके बाद फिर यहाँ तक आए पैदल, देख रहे हैं इधर भी पुल रह गया है, तो फिर ऊपर से रेस्क्यू करके रस्सी के।
कल रात कितनी बारिश हुई थी, कैसा माहौल था?
बहुत बहुत बारिश हुई, बहुत माहौल बहुत खराब था, बहुत भयानक, बहुत डर लग रहा था।
बहुत के साथ। अच्छा
हम लोग का घोड़ा का पदेला जो बना हुआ है ना हेलीपैड के नीचे, हम लोग वहीं सोए, घोड़ा के साथ सोए हुए हैं, घोड़े के साथ सोए, जो बरसाती है तो उसी को ढक के सो गए।
अच्छा, घोड़े के साथ सोए।
देख सब हम लोग का गौरीकुंड का रूम में था।
जी ना, अभी किस तरह की यहाँ पे खाने पीने की क्या व्यवस्था है? पानी खाने की
पानी उनी दे रहा है NDRF की टीम, जो यहाँ गाड़ी चलती है ना उन लोग का थ्रू वहाँ मिल रहा है, एक बोतल पानी, बिस्कुट वगैरह वगैरह, कुछ स्लाइस उलाइस मिल रहा है बस। और अभी यहाँ लंगर चला, अभी हम लोग निकल लेंगे सोच रहे हैं।
तो अभी क्या सोच रहे हैं आप, निकल रहे हैं क्या?
और बंदे हैं हम लोग।
तो देख सकते हैं आप कल की जो घटना है, जो लोग हैं जो यहाँ पे प्रत्यक्षदर्शी थे कल जो kedarnath से यात्रा करके वापस लौट रहे थे और उसके बाद जब बारिश हुई, जो मंजर था यहाँ पे, जो डरावना मंजर यहाँ पे, क्योंकि अलकनंदा का जलस्तर काफी बढ़ गया था और उसके बाद जो श्रद्धालु थे काफी भयभीत हो गए थे। हालांकि अब मौसम ठीक है और लगातार रेस्क्यू जारी है, ये लोग भी आ चुके हैं पैदल रास्ते से, लेकिन अब जो लोग गौरी लिंचौली में फंसे उनको हेलीकॉप्टर से लाया जा रहा है। मुख्यमंत्री kedarnath पहुंचे हैं, सतपाल महाराज जी जो पर्यटन मंत्री हैं वो यहाँ पहुंच चुके हैं और DM SP लगातार मौके पे हैं। और जो गौरीकुंड का सोनप्रयाग का एरिया है, अभी यहाँ मौसम ठीक है और जो अभी यात्रा फिलहाल अब स्थगित कर दी गई है और जो यहाँ पर सड़क जो डैमेज है उसको ठीक करने का प्रयास किया जा रहा है। हालांकि पहले सबसे प्राथमिकता यह है कि जो लोग फंसे हुए हैं उनको निकाला जाए।
देखिए कैसे जगह जगह रास्ते पूरी तरह तबाह हो गए। कई जगह तो ऐसा लग रहा है मानो सड़क या पैदल रास्ता था ही नहीं। हम आपको kedarnath पैदल मार्ग का एरियल व्यू दिखाते हैं। देखिए ये तस्वीरें हेलीकॉप्टर से ली गई हैं। नीचे kedarnath पैदल मार्ग दिखाई दे रहा है। बादल फटने और बारिश की वजह से ये कई जगह से पूरी तरह तबाह हो गया।
देखिए कैसे बड़ी बड़ी चट्टानें और पत्थर इस रास्ते पर आ गए हैं। कई किलोमीटर तक रास्ता जगह जगह से तबाह हो गया। बादल फटने की वजह से सैकड़ों यात्री kedarnath के रास्ते में फंस गए। रात भर सीएम धामी हालात पर नजरें जमाए हुए रहे। अधिकारियों को हर मुमकिन मदद के निर्देश दिए गए और फिर शुरू हुआ kedarnath में एक बार फिर बड़ा rescue operation. Bureau report, news 18।
ये तो आपने kedarnath बादल फटने की तस्वीरें देखी। अब आपको दिखाते हैं कैसे यहां पर चलाया जा रहा है रेस्क्यू ऑपरेशन और कैसे लोगों को सुरक्षित बाहर भी निकाला जा रहा है।
Kedarnath में रात के अंधेरे में आई इस आफत के बाद कई जगह यात्री फंसे हुए थे। बादल फटने के बाद kedarnath यात्रा को स्थगित कर दिया गया है। Bhim Bali में कई लोग फंस गए थे। kedarnath पैदल मार्ग और Bhim Bali में दो पुल बह गए हैं। सोनप्रयाग और गौरीकुंड के बीच रास्ते का कुछ हिस्सा भी बह गया है। भारी बारिश की वजह से मंदाकिनी नदी का जलस्तर बढ़ गया और सोनप्रयाग पार्किंग तक नदी का पानी पहुंच गया। वहीं कुंड को बंद कर दिया गया। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती थी फंसे हुए यात्रियों को बाहर निकालकर सुरक्षित जगह पहुंचाने की। एसडीआरएफ की टीम ने फंसे लोगों को वैकल्पिक रास्तों से बाहर निकालने का काम शुरू किया। देखिए किन मुश्किल हालात के बीच एसडीआरएफ की टीम इन्हें बाहर निकालने में जुटी हुई है। लिनचोली में फंसे लोगों का रेस्क्यू हेलीकॉप्टर से किया जा रहा है। सड़कें तबाह हैं, जगह जगह पानी बह रहा है। ऐसे में यह ऑपरेशन बेहद मुश्किलों भरा है।
कल देर रात्रि को भारी बारिश के बाद जो kedarnath हाईवे है, कई जगह उसको भारी नुकसान पहुंचा है। अभी देख सकते हैं आप, अभी मौके पर मौजूद है और यहाँ पर लगभग 25 से 30 मीटर का जो हिस्सा है वो ढह चुका है और मंदाकिनी नदी में समा चुका है। अब यहाँ पे किसी तरीके से बिल्कुल यहाँ पे अब 2 से 2.5 मीटर का हिस्सा बचा हुआ है, जिससे यहाँ पर वाहनों की आवाजाही हो रही है। और यही स्थिति अभी हम रास्ते में मौजूद है, यही स्थिति सोनप्रयाग से आगे गौरीकुंड की भी है और ऐसी स्थिति वहां पर भी है। लगातार आपको News 18 के जरिए अपडेट मिलता रहेगा, लगातार हम आपको दिखाएंगे क्या स्थिति वहां पर है। लेकिन फिलहाल जो स्थिति है यहाँ पर वाहनों की आवाजाही अभी जारी है।
और इसी बीच बड़ी खबर छत्तीसगढ़ से है। यहां पर बड़ी प्रशासनिक सर्जरी हुई है।